हेलो बच्चो क्या आल चाला है सब ठीको आओ कानी सुनचे फिर आज क्योंकि पिछले दो एपिसोड मिसो इन हलांकि मैं को ते बीजी है तो आड़े सामने नहीं आई पाया तुसे ही कानी नहीं सुना ही पाया उस चीज दा मी बड़ा खेद है बड़ा अफसोस है मगर आज प स्कूल जंदे है या कॉलेजिस्ट जंदे है और अजे भी कुछ बच्चे अपने जड़े कजन्स को ला यह बाकी चीज़ें को ला एक वर्ड बड़ा कॉमनली यूज उन्द है स्टूड स्टूड बुलिंग याने कि कोई तुसे ही चिडाद है कोई तोड़ा फाइदा कांज मिल दिन बहुत सारे इंसिडेंटे सेंज ड़े रिपोर्ट नहीं हूं तोड़ बहुत काटे सेंज ड़े डिपोर्ट उंदे तक्रीबन हर बच्चा ओदे को ला गुजर दै और आज देकां इदा शिर्शक है मुकाबला मुकाबला शिर्षक दा जड़ा एक टाइटल है मैं इसकर यह रखिया क्योंकि यह वीच जिस बच्चे दी स्टोरी है वो बुलिंग कने मुकाबला करता है और अल्टीमेटली होदे परा पार पांदा है अपने आप गी पॉस्टिव करिये तो बच्चों काफी सारे बच्चे सारे बुलिंगा क्ibl firstly किलना जर्बर जोर्ण सक्षिह धांगा मुकाबला किता है बुलिंग ज रूबिंग था बुलिंग फेस बुलिंग फेस कीति यू बच्चा है पैरेंट्स करने एक अपने सीबलिंगउ इसकाप्लिंग कुछ ऐसे उस चीज की फेस कर दे रहों देन कुछ है वापस हीट कर देन कुछ ऐसे जड़े चोपर हों देन और अंदर अंदर उससी सोच देन और कहीं वारी हो साड़ा एक फीर यहां स्ट्रेस भी बनी अंदा लाइफ चा तो बच्चो काफी हाड टॉपिक है बुलिंग क्लास थे कुछ बच्चे उसी बहुत तंग कर दे दिखने ज कोई इना शैल नहीं है कोई जादा अच्छ परिवार नहीं है अच्छा परिवार मतलब की रिच नहीं है बड़ा सिंपल जया बच्चा हा अपना ओदे कपड़े भी नहीं अच्छे नहीं होंदे यूनिफर्म अधा बैग भी जड़ा जड़ा अपडेटिट नहीं हूंदा हाला कि सारें आगे गराइं दे बच्चे नहीं हूंदा गराइं बच्चे तो समझा दे ना गाओं के बच्चे विलेच चिल्रन ते उस्कूल जंदा हा छोटा बच्चा हा उसी रोज यहां चिडाना बच्चे बढ़ाओ करना लगातार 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 उदे करने एचीज उन्दी गई उन्दी गई उन्दी गई काफी देरी चीज चल दी रही अल्टीमेटली एक दिन क्यों यहां कि वह चीजां परदाश करदा गया ना अपने टीचर करने डिसकस करदा हा ना आपने बिए मैं आपने खूंस और ऐब कर दा हैं आपने ज़न परformed ल मई कर दे लना के सबहुilles आइस और के सा आपने भरेशाने पर टाह集ित देशन कर सकता स्पोर्ट क्लाशन था हिं देशान कर देश करना टॉशारा क्लाम कि वह सोच दे सोच दे सोच दे उन्हें सोच आ कि क्यों ना जो मेरे करने हो आदा मैं उसी राइटिंग च लिखना शुरू करा शायद मेरा स्ट्रेस कर दे शायद मेरा गुसा उते निकले अपना उसी लिखना शुरू कर दे कर दे कर दे कर दे अल्टिमेटली ए चीज सहो सुच्छ था your skills इसे एख्यशर गी कि डिखी टीचर की मैं एक स्टोरी लिखी दिये में कहानी लिखी दिये मैं ओधी शेव स्टोरी चितु से ही अपना एक स्टेड़ करने सुने का कि बड़ी त्यान करने सुने हो उन्हें कि एक बच्चा हा और रोज स्कूल तु कार जंदे टाइम, रस्तेच एक आम दा पेड आंदा और रोज आम की पत्थर मायदा हा, मतलब आम बटी पत्थर मारदा हा और जयले रोज के उदा पत्थर है वो आम बटी नहीं लगता, डिगी पोन दा हा कर दे कर दे कर दे कर दे कर दे एक दिन उन्हें ओंप दे बुटे ही पत्थर मारा था हाथ यह पत्थर जड़ा है अम दे बुटे ही लगया बल्कि जाईए एक बच्चे लगया और बच्चे की काफी चोट आई और इंजड़ो ही यह और उस बच्चे की ओदे उस जड़ा इं जट गर हो रहा ही तो यह मतलब है कि तेरी निशानगा नहीं ठीक थो पत्थर मार दा यहां तो निशानी दिए प्रैक्टिस कर ऑचसा क्थी नहीं लांदा उंडा मैं निशाना रोज इसी के लगए खन्ग कि आप तोड़ने दे पार ने उसी पत्थर लगे और आज मेरा स्टोरी है तो इस स्टोरी किया लिखी के हो याद रेकर ने फिर अपना इंसिनेंट ने सुनाया कि पेंड़न करदा गया स्टोरी दीशेप और अल्टीमेटली ए स्टोरी ही मेरी ही रियल स्टोरी है एक उसे स्टूडेंट दी स्टोरी नहीं मैं लिखी दिया और एदेकर ने क्लास देवीच ने टीचर ने बुच्छा कि तु इनना छोटा हो यह ना तुक से डिसकस कीता ना स्टोरी दीशेप एक मैसेज भी देगे ओड़ा और अपो कुछ गलत करां भी नहीं ते एक इननी वड़ी साड़े से शिक्षा यह सीख है और ओदे करने उन्हें आखिया कि क्यों ना मैं इन लोगें दा मुकावला अपनी स्टोरी दे जरीए अपनी कानियां दे जरीए बलकी ना कि इन्हें की हर्ट करिये करां क्योंकि ओ जो बुलिंग मी करा देन ओ ते इस से आस्ते करा देन की मी प्रवोक करन यहांते मैं उन्हें हिट करां और और अगर मैं अपने आभी हिट करना ते मैं अपने आभी हिट करना ते मैं अपने आभी हिट करी आपने आगी हा हो जाएगा आपके अंदर गुसा होगा वो गुसा आता है रहता है आप उसे किसी ऐसी चीज में लेके जाइए किसी ऐसी चीज में इंकलकेट कीजिए अपनी वो चीजों को यूज कीजिए ताकि आप पॉस्टिविटी से आगे बढ़ें और आपका वो जो एटिट्यूट है वो किसी कहानी की शेप में, ड्रामा की शेप में, एक्ट प्ले की शेप में, सोशल मीडिया के किसी ब्लॉक की शेप में, दुनिया के सामने तो वो आए, मगर वो आए इस तरह से कि उसको भी ये मैसेज मिल जाए कि हम इसके साथ गलत कर रहे थे, और आप भी किसी को हर्ट किय बिना भी उसको यह हैसास करा दो कि आप गलत था तो चीजों का मुकाबला करो मगर positivity में negativity में नहीं और यह मुकाबले का सबसे best तरीका है यह सबसे बड़ा जो था आपको मैंने यही बताना था इस story में और आज का यह शिर्शत था मुकाबला तो मुकाबला करना है बचों हमे करना है उस पर movies बनानी है ताकि दुनिया को पता चले कि किसी को किस चीज के लिए गुसा आता है और किसी को आपको परिशान नहीं करना है तो आज की story कैसे लगी comment box में जरूर comment करें सब्सक्राइब भी करें हमारे IDS International Dogra Society के page को और अगली story के लिए अगले Friday तक का इंतजार करें थेंक यू